हेलो गुड इवनिंग, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में BPSE 141 के प्रीवियस ईयर के Question Paper को देखेंगे। इस वीडियो में आपको BPSE 141 के इंग्लिश मीडियम का Question Paper आप देख सकते हैं, इंग्लिश मीडियम भी मैं आपको दिखाऊंगा और उसी के साथ में हम आपको हिंदी मीडियम का Question Paper को देखेंगे, जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जितनी भी ये इग्नू के स्टूडेंट है, पॉलिटिकल साइंस के बच्चे हैं, चाहे आप बीएजी का है, चाहे आप ऑनर्स के पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स हैं, ये दोनों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेंगे। तो इसमें आप देख सकते हैं BPSE 141, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको हिंदी मीडियम का Question Paper दिखाता हूं, फिर मैं आपको इंग्लिश मीडियम का भी दिखाऊंगा। आपको इसकी क्लासेस कहां से मिलेगी, उस क्लासेस की वीडियो को भी मैं आपको दिखाऊंगा कि आप इसकी क्लास कहां से जा कर के पढ़ाई इसके लिए आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले देखिएगा क्या है, BPSE 141, ये जून 2022 का Question Paper है। कब का Question Paper है? जून 2022 का Question Paper है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं BPSE 141 गाँधी और समसामयिक विश्व, 100 नंबर का पेपर होगा, 100 मार्क्स का आपके जमा, 100 में से 35 मार्क्स यानी 35 नंबर वाला जो लाएगा बच्चा वो पास रहेगा। और आपका जो एग्जाम होगा 3 आवर्स यानी 3 घंटे का आपका पेपर रहेगा, ठीक है। और आपको टोटल 8 क्वेश्चन है, इसमें फाइव, फाइव क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है। एवरी क्वेश्चन 20 मार्क्स से हैं। वर्ड लिमिट आपकी 400 में रहने वाली है, 400 शब्दों में होना चाहिए। तो 400 शब्द का मतलब होता है आपको मिनिमम आंसर शीट का 4 पेज लिखना पड़ेगा, ठीक है। 4 पेज का मतलब ये होता है जैसे एक पेज रहता है उसका आगे पीछे का 2, आगे एक पीछे 2, इस हिसाब से हर एक पेज उठाओगे तो उसमें एक आगे है एक पीछे है, तो आगे एक पीछे 2, इस हिसाब से अगर पेज को काउंट करोगे तो उस हिसाब से 4 पन्ना लिख लेना, ठीक है। अपनी एक काम करो, कॉपी निकाल लो, ठीक है। कॉपी में सभी क्वेश्चन को आप लिख लीजिए, ठीक है। फिर इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे भी अपनी कॉपी निकाल लेना, जब मैं इंग्लिश मीडियम के दिखाऊंगा तो आप लोग भी अपने क्वेश्चन को नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। खंड एक में देखिएगा, पहला हमारा क्वेश्चन क्या है, भारत में पर्यावरणीय आंदोलन पर एक टिप्पणी लिखिए। 20 नंबर का क्वेश्चन है, सभी 20 नंबर के हैं, ठीक है। दूसरा हमारा क्वेश्चन क्या है, गांधी के विचारों के संदर्भ में भारत में सामाजिक सामंजस्य की पड़ताल कीजिए, 20 नंबर का क्वेश्चन है भैया। तीसरा हमारा क्वेश्चन क्या है देखिएगा, गांधी की शिक्षा की योजना पर चर्चा कीजिए। महात्मा गांधी की एजुकेशन पॉलिसी क्या, शिक्षा की योजना क्या है, वो आपको बताना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, नैतिकता और सदाचार पर गांधी के विचारों का परीक्षण कीजिए। ये भी 10 नंबर का आपका क्वेश्चन रहेगा, ठीक है, सॉरी 20 नंबर का है, ठीक है, 20 एवरी क्वेश्चन 20 20 नंबर के। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5 क्या है, निम्नलिखित पर लगभग 200 शब्दों में आपको टिप्पणी करनी है, ठीक है।
का क्या है, जैसे स्वदेशी पर गांधी के विचार, खा क्या है, धार्मिक बहुलवाद और सांप्रदायिक सद्भाव पर गांधी का के दृष्टिकोण आपको बताना है। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा, निम्नलिखित पर लगभग 200 शब्दों में प्रत्येक पर आपको संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है, ठीक है। का और खा सारे क्वेश्चन लिख लीजिए। का क्या है, शांति और अहिंसा पर गांधी के विचार आपको बताना है। दूसरा क्या है, दक्षिण अफ्रीका में गांधी के संघर्ष। तो टोटल कितना हो गया, दस का ए रहेगा का और दस का खा, तो टोटल बीस का हो जाएगा। सभी क्वेश्चन बीस बीस के हैं, जैसे द, का और खा कर दिया तो दस दस के हो जाएंगे का और खा। जब आप जैसे छठा क्वेश्चन अगर आपको लिखना है तो का भी लिखना खा भी लिखना, ठीक है, दोनों लिखना पड़ेगा, ठीक है। चाहे आप पांचवा क्वेश्चन लिखोगे चाहे छठा, इस बार भी क्वेश्चन जो आपके आएंगे पैटर्न ऐसे ही रहने वाला है। Question Paper का फॉर्मेट पैटर्न जो कहते हो प्रारूप ऐसे ही रहेगा भैया, ठीक है, तो इसी हिसाब से आएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, क्या है, असहयोग आंदोलन पर एक टिप्पणी कीजिए। बीस नंबर का क्वेश्चन है, तो चार पेज आप अच्छे से लिख लेना इसमें। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, आखिरी क्वेश्चन है, ठीक है। सभ्यता पर गांधी के विचार पर चर्चा कीजिए। ये क्वेश्चन कितने मार्क्स का है, बीस नंबर का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को भी आप क्या कर लेना, नोट डाउन कर लीजिए, इस क्वेश्चन को भी आप लिख लीजिए। चलिए मैं आपको इंग्लिश मीडियम वाले जो स्टूडेंट है उनके लिए भी मैं आपको Question Paper दिखा देता हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं आपको दिखा दूंगा कि इसकी क्लासेस कहाँ से मिलेगी। इसकी क्लास भी मैं पढ़ा रहा हूँ, लगातार पढ़ा रहा हूँ, और इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्दी आने वाला है, मैं इसकी क्लासेस भी पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट के लिए Question Paper, फिर मैं आपको क्लास कहाँ से मिलेगी वो भी बताता हूँ, ठीक है। BPSE 141 जून 2022 का Question Paper है, ठीक है। यहाँ पर आप देखिएगा क्या है, BPSE 141, ये 100 मार्क्स का आपका एग्जाम होगा और fifty sorry thirty five marks passing marks रहेगा, थर्टी फाइव थ्री आवर्स का आपका ये क्या रहेगा, ये आपका एग्जाम होगा। और आपको क्या करना है, फाइव क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। फोर हंड्रेड वर्ड लिमिट है, एवरी क्वेश्चन ट्वेंटी मार्क्स के हैं, ठीक है, ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर आप अपनी नोटबुक, जितने भी इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं, आप अपनी नोटबुक निकाल लीजिए और सभी क्वेश्चन को आप क्या करना है, आपको नोट डाउन कर लेना है, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्या है, नोट डाउन कर लेना, ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन है, बीस नंबर के क्वेश्चन है, नोट डाउन कर लेना नोटबुक में। सेकंड हमारा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी ट्वेंटी मार्क्स का है, इस क्वेश्चन को भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ये भी आपका ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन है। नेक्स्ट हमारा थर्ड क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी आपका ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है क्वेश्चन नंबर फोर है, ये भी आपका ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा सेक्शन सेकंड है, सेक्शन सेकंड में क्या रहेगा, question number five. Question number five में क्या आपको टू हंड्रेड वर्ड में लिखना है, बट इसमें ए एंड बी है, तो दोनों को नोट डाउन कर लेना। ए टेन मार्क्स का है, बी टेन मार्क्स का है। तो जब आप क्वेश्चन नंबर फाइव अगर आपको अटेम्प्ट करने हैं तो आपको ए एंड बी आपको दोनों लिखना पड़ेगा, ठीक है।
नोट डाउन कर लीजिएगा, नोटबुक में, कॉपी में लिख लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा question number six, question number six में भी आपको शॉर्ट नोट लिखना टू हंड्रेड वर्ड में ए एंड बी है, तो A and B, A and B को आप, हम्म, लिख लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है ए एंड बी। जब आप क्वेश्चन नंबर सिक्स अगर आप अटेम्प्ट करते हैं, लिखते हैं अपनी नोटबुक एग्जाम में लिखेंगे तो आपको ए और बी दोनों लिखने पड़ेंगे, ठीक है। ए नहीं ए लिख दिया, बी नहीं लिखना, तो आपको दोनों लिखना। अगर आपको दोनों आते हैं तभी लिखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है question number seven, note down कर लीजिएगा, ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन ये भी है, ठीक है। तो सेवन क्वेश्चन जो है ट्वेंटी मार्क्स का है, आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है question number eight, last question आएगा क्वेश्चन नंबर एट, आप इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा, ये भी ट्वेंटी मार्क्स का है। जितने भी मैं क्वेश्चन आपको दिखा रहा हूँ इन सभी क्वेश्चन को आप अपनी कॉपी में लिख लीजिए, क्योंकि आपके आने वाले एग्जाम के लिए ये बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है। इन सभी क्वेश्चनों को आपको करके जाना है ताकि अपने एग्जाम में आप ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स या अच्छे से अच्छे मार्क्स को आप गेन कर सकें। सभी क्वेश्चन को लिख लीजिएगा और एवरी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और आपको वीडियो कहाँ से मिलेगी मैं वीडियो बता देता हूँ, क्योंकि मैं क्लास भी पढ़ा रहा हूँ ताकि आप वहाँ से अपने क्वेश्चन एग्जाम की पढ़ाई भी कर सकें। तो मैं चलिए मैं बता देता हूँ आपको वीडियो कहाँ से मिलेगा, ताकि आप वीडियो जा करके देख लें और उन सभी वीडियो को अगर आप देख लेंगे तो आप अपने एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स ला पाएंगे, ठीक है। अगर आपको क्लास करनी है, क्लास के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आप क्लास की सारी वीडियो देख लो, आपका एग्जाम अच्छे से हो जाएगा, ठीक है। तो एक काम कीजिएगा, आपको सबसे पहले क्या चैनल पर आना पड़ेगा, जहां पर आप वीडियो देख रहे हैं वहां पर चैनल का नाम लिखा है, वहीं पर क्लिक कर लो अध्ययन Education Centre पर, ठीक है। वहीं पर अभी बता रहा हूँ, देख लो, फिर क्लिक करके ऐसे चले जाना, ठीक है। आप चैनल पर क्लिक कीजिएगा, फिर उसके बाद जब चैनल पर आ जाओगे आप, ठीक है, यहाँ पर ऐसे चैनल पर आ जाइएगा। यहाँ पर चैनल पर जब आप आएंगे तो यहाँ पर आपको क्या ऊपर दिखेगा, यहाँ पर होम, वीडियो, लाइव, प्लेलिस्ट, तो आपको प्लेलिस्ट वाले पे जाना है, ठीक है। यहाँ पर जो लिखा है प्लेलिस्ट, इस पर जाना है प्लेलिस्ट। जैसे आप प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पर आ जाएंगे क्रेडिट प्लेलिस्ट, यहाँ पर क्लिक करना है, नीचे जो थोड़ा सा तिरछा सा निशान बना है इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे, ठीक है, वैसे आपको वीडियो मिल जाएंगे BPSE 141, जो यहाँ ऊपर ही दिख रहा होगा, देख लीजिए क्या है BPSE 141, देखिएगा इस पर क्लिक कर लो। इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर क्या लिखा है देख लीजिएगा, BPSE 141 ये वीडियो आ गई हैं। और यहाँ पर आप देखिएगा मैंने सारी वीडियो आपको पढ़ा रखा है, ठीक है। चैप्टर फर्स्ट है, चैप्टर सेकंड है, चैप्टर थर्ड है, चैप्टर फोर्थ है, चैप्टर फाइव है, ये मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बता के तो मैंने आपके लिए सारी वीडियो भी बना रखी हैं। आप जा कर के एक बार इन सारी वीडियोस को वॉच कर लो, सारी वीडियो को देख लीजिए और सारी वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इन सभी वीडियो को आप जा कर के एक बार वॉच कर लो और आप एग्जाम में अच्छे से अच्छे मार्क्स लाएंगे, ठीक है। तो वीडियो जा करके देख लेना। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत। और आप सभी को एग्जाम जो आपके चल रहे हैं, एग्जाम के लिए आप सभी को best of luck. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।